नमस्कार, आप देख रहे हैं TEJAL MEDIA। मैं हूं प्रेमाराम भादु। राजस्थान में सात विधानसभा की सीटों पर उपचुनाव तेरह नवंबर को होने वाला है। सबसे ज़्यादा जो चर्चित सीट है वो नागौर की खींवसर सीट है, जहां rlp के सुप्रीमो hanuman beniwal की पत्नी कनिका बेनीवाल चुनाव लड़ रही है। rlp की राजधानी कही जाने वाली सीट खींवसर पर घमासान मचा हुआ है। साथ ही आपको खींवसर सीट का इतिहास बता दें कि दो हज़ार आठ, तेरह और अठारह में hanuman beniwal खींवसर से विधायक बने। rlp पार्टी बनने के बाद अठारह में hanuman beniwal के साथ पुखराज गर्ग और इंदिरा देवी बावरी सहित तीन rlp के विधायक विधानसभा में पहुंचे। फिर नागौर सांसद बनने के बाद सीट खाली हुई और उन्नीस में hanuman beniwal के भाई नारायण बेनीवाल यहां से विधायक चुने गए। फिर अब तेईस में hanuman beniwal ने फिर चुनाव लड़ा अपनी राजधानी खींवसर से, जो कि rlp की राजधानी मानी जाती है, और विधायक बने। फिर चुनाव हुए लोकसभा के, hanuman beniwal सांसद बनकर के संसद पहुंचे और सीट खाली हुई, जिस पर उपचुनाव हो रहे हैं। तेरह नवंबर को उपचुनाव हो रहे हैं। इस सीट पर hanuman beniwal rlp सुप्रीमो की धर्म पत्नी कनिका बेनीवाल चुनाव लड़ रही है। प्रदेश भर की नहीं, देश भर के लोगों की इस सीट पर पैनी नजर है। आपको बता दें कि hanuman beniwal के पुराने साथी रेवंत राम डांगा भाजपा से चुनाव लड़ रहे हैं। साथ ही पूर्व आईपीएस अधिकारी सवाई सिंह की धर्म पत्नी डॉक्टर रतन चौधरी कांग्रेस की ओर से चुनाव लड़ रही है। यहाँ जो है भाजपा, कांग्रेस और rlp में त्रिकोणीय मुकाबला है नागौर की खींवसर सीट पर। लेकिन hanuman beniwal पहले जो विधानसभा के चुनाव थे तेईस के, तब पूरे प्रदेश के दौरे पर थे, लेकिन सांसद बनने के बाद में अपनी राजधानी खींवसर को नहीं छोड़ा है। लगातार hanuman beniwal जनता के संपर्क में हैं। इस बार आ, hanuman beniwal के विरोधियों ने भी कमर कस ली है। दल बदल का दौर जारी है। हालांकि नेताओं के लिए दल बदलना कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन इस बार बीजेपी hanuman beniwal को कड़ी टक्कर देने के मूड में है। hanuman beniwal को टक्कर देने के लिए दुर्ग सिंह हमेशा जहां से चुनाव लड़ते हैं, दुर्ग सिंह को भाजपा में लाए हैं। वहीं अभिनव पार्टी के अशोक चौधरी को भी जो है बीजेपी में शामिल किया है। दुर्ग सिंह और अभिनव पार्टी के अशोक चौधरी को भाजपा में शामिल कर पिछली बार के प्रत्याशी जो है रहे डांगा को वापस प्रत्याशी भाजपा ने बनाया है। मुख्यमंत्री स्वयं नामांकन की सभा में पहुंचे थे। लगातार मिर्धा परिवार जो है नागौर के अंदर वर्चस्व देश भर में उनका रहा है। उनके बाद धीरे धीरे hanuman beniwal ने मिर्धाओं को टक्कर देनी शुरू की। अब जो स्थिति ये आ गई है कि लगातार मिर्धाओं की हार के बाद रेवंत राम डांगा को प्रत्याशी बनाया गया है। हालांकि राजनीतिक और सामाजिक रूप से धरातल मिर्धा भी कमजोर नहीं है, लेकिन इस बार hanuman beniwal की प्रतिष्ठा जो है दांव पर लगी हुई है, क्योंकि पहले 3 विधायक थे, उसके बाद में hanuman beniwal स्वयं विधायक थे, इस्तीफा देने के बाद सांसद बनने के बाद में अब जो वर्तमान में rlp का विधानसभा में कोई प्रतिनिधित्व नहीं है। ये आखिरी उम्मीद है कनिका बेनीवाल जीतने के बाद में प्रतिनिधित्व होगा अथवा परिणाम विपरीत आने के बाद में rlp का प्रतिनिधित्व विधानसभा में बंद हो जाएगा, खत्म हो जाएगा, नगण्य हो जाएगा। आपको बता दें कि hanuman beniwal धरातल पर काम कर रहे हैं, साथ ही बयान वीर जो लोग थे उनको इस बार चुनाव से पीछे रखा गया है। जिनकी चर्चाएं बयानों की होती थी, मजाकिया अंदाज में जिनकी चुटकुले लोग सुनते थे, उन सबको पीछे रख करके इस बार भाजपा के लोग जो है धरातल पर चुनाव लड़ रहे हैं। वहीं कनिका बेनीवाल को rlp की प्रत्याशी बनाने के बाद में महिलाओं और बहन बेटियों में खासा उत्साह है। यानी hanuman beniwal rlp सुप्रीमो का ये भी एक प्लस पॉइंट है कि कनिका बेनीवाल जिस सादगी के साथ महिलाओं से मिल रही है, जिस अंदाज के साथ, आ, अपनी बात को मंच पे रख रही है, एक नपे तुले सदे हुए नेता की ओर लग रहा है। कई सालों की तपस्या पर्दे के पीछे की है, तब जाकर के आज मंच पर एक नेता की तरह, मंजे हुए नेता की तरह कनिका बेनीवाल जनता के सामने आ रही है। इस बार कड़ा मुकाबला है, परिणाम कुछ भी हो सकता है। अगली खबर तक हमारे साथ बने रहिए, देखते रहिए TEJAL MEDIA। नमस्कार।